नमस्कार साथियों डॉर्टर रुमंखना उम्योंपेथी क्लीनी के इस प्रोग्राम में एक बाद फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे उस समस्या की जो आपको बहुत खुबसूरत होते हुए भी अगर वो समस्या हो जाए तो आपकी खुबसूरती को 70% कम कर देती है या आप सोच सकती हैं कि 80% भी कर देती होगी और वहाँ समस्या है आपके आखों के नीचे काले घेरे की माल लेते हैं आपका रग बहुत गोरा है इसकीन फ्लॉलेस है सब कुछ है तेकिन आख के नीचे काले घेरे आ गए तो मामला उससे बहुत डाउन हो गया तो उस मामले को अप करने की हम आपको आज़ दस कारगर हुमयोपेथिक दमाये बताएंगे जो आपको सेल्फ कॉंफिडेंस ला देंगी आपकी कुछूर्टी में चार चांद लगा देंगी और आपकी कॉंफिडेंस में 100% बूस्ट कर देंगी सब से पहले हम लोग यहा जानते हैं कि डार सरकल होते ही क्यों है डार सरक्ल साथियों तब होते हैं, जब आपका जो आइस होती है, इसकी जो नीचे की जो इसकीन होती है, यहां बहुत थिन होती है, बहुत पतली होती है, तो अगर आइस की सकीन के नीचे कोई भी एक्टिविटी हो रही होती है, तो वहाँ एक्टिविटी आपका सामने बहुत जादा होता है उनके यहां पर आइस के नीचे जिनका इस्ट्रेन का काप बहुत जादा होता है जिनको नीन नहीं आ रही होती उसके तमाम कारण होते हैं तो उनकी आइस के नीचे यहां पर पूलिंग और ब्लड हो जाता है जब कैपिलरी में ब्लड इखटा हो जाता ह और क्योंकि यहां skin बहुत thin होती है तो वहां blood की जो capillaries होती है उससे जो वह skin tone है वहां reflect होने लगती है और वहां एक darkest tone का look देके आपको काले घिरे का look दे देती है तो basically यहां pooling of blood vessels है जो आपके आँखों के नीचे skin में पतली जो skin होती है उसके पीछे होती है डार सरकिल होने के तमाम कारण होते हैं एक कारण उसमें aging है उमर के साथ आपकी capillaries dilate होती है और वहां जब dilate और थोड़ी torturous होने लगती है तो वहां आपकी skin में reflect होने लगता है दूसरी condition allergies होती है काफी लोगों को allergies होती है जिसके कारण कि उनके इत्ते अरिया में stress परता आई ball socket और आजपास के अरिया में और उनके आदिकत हो जाती है cosmetic का आदिक use भी जब eyes को आपके बार-बार irritation देता है वहाँ irritation एक वक्त आने पे आपके eyes के नीचे reflect होता है उसके लावाद तमाम medication होते हैं जो आप किसी भी मर्ज के लिए ले रही होती है वहाँ आपको नुकसान पहुचाते हैं उसके साथ में नीद ना आना भी एक कारण होता है जब आपके नीद नहीं आती है तो आपके stress रहती है और जब आपके stress रहती है तनाव रहता है तब भी आपके sleep deprivation रहता है तब भी आपके यहाँ पे pooling of blood शुरू हो जाता है और वहाँ को काले गेरे के रूप में आपको दिखता है बात कर लेते हैं इसके symptoms की इसके symptoms वही हैं कि अगर आपको महसूस हो रहा है सुबह आप उठते हैं तो जादा आपके नीचे काले गेरे होते हैं और वाद दिन के साथ कभी कभी कुछ लोगों में fade हो जाते हैं लेकिन कहीं ना कहीं उसका एक unconscious उसका एक tint उसका ए हैं लेकिन आप उसकी चिंता ना करें आप हम पर छोड़ दें हम आपको बताते हैं हमियोपेथी में डार सर्किल्स को दूर करने की दसकारगर हमियोपेथिंग दमाएं उससे पहले हम आपको बता दें कि कोई भी medical समस्या है अगर आपको नीन नहीं आ रही है कोई भी medical समस् चाहे तो उसकी दवा आप किसी कुसल्ची किस्त से प्रिस्काइब करा के लिए हमारा चैनल या कोई भी आने चैनल देखकर सीरे दवा ले देना चला जाए क्योंकि कभी-कभी यह जो दवा फाइदा देती है नुकसान भी करके आपको ज़्यादा परिशान कर सकती है चलते बड़ा कारण डार सर्किल का आखो में ठकान होता है अगर आपको ठकान है आप दिन भर इतना काम कर लेती है इतना वर्क कर लेती है आज कल तो महिलाएं जॉब भी करती है तो अगर आप इतना काम कर लेती है तो जो है आपके डार सर्किल होने की बहुत संभाबना है और य अगर आपके आइस के नीचे डार सरकल है काले घेरे हैं और आपको बहुत धकान मैसूस होती है और आपका हेर फाल विसात में हो रहा है या सारी कंडिशन यदी आपको हैं तो आप फॉस्फोरस वन एम की तीन कुराग पंच-पंच मिनिट के फासले पर वीकली हर हफते ले ल और आप इसकिन की पूरे चेहरे की टोने एक जैसी हो गई और फॉस्फोरस बाल ढड़ने से रोकने की भी बहुत कारगर दवा है या प्रीमियम दवा है या नंबर एक दवा भी आप कह सकते हैं फॉस्फोरस के मरीज की तकलीफें बेसिकली शाम को बढ़ती है तो अगर आ हैं यहां सारी कंडिशन आप देखते हैं तो आपकी ड्रग ऑफ दा चॉइस आपकी आखों के नीचे की काले को घेरे को दूर करने की फॉस्फोरस है फॉस्फोरस वनियम विकली लेके आप अपना लाब पा सकते हैं एक और इस्तिती जो बनती है वहां होती कि जब आप जब लिकल होती है और उससे आपको आकों में काले गेर उसके नीचे आने लगते हैं तो उससी स्थी को संट और को संडलर्जी के कारण होनेवाले टार्स क्ल्स को दूर करने की होमियो पैटी में बहुत कार गर दवा ग्लोनाइन है अप ग्लोनाइन 30 दो दो बून दिन में 3 इन बार ले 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 आप देखेंगी कि अगर आप उप में जाएणक है काम पहुत लोगयर जूस्त मैं का annan करते हैं इनको दुकान दुकान जाना पड़ता है घरकर आ पड़ता है अपने ठार पडिएटिवा कर और इस सोद्रूप से एक्सपूजर होती है डार सरकिल की वहाँ एक खून की कमी यानि हीमो गलोबिन की कमी यह एक बड़ी कॉमन कंडिशन है जो आग के नीचे ब्लू रिंग से डार सरकिल कॉस करती है कभी कोई बहुत बीमारी से उठा बड़ा बीमार रहा कहीं एडमिट रहा उसके बाद घर आया या कुछ दिन टाइफ़ाइड या किसी बुखार में पढ़ा रहा उसके आद वो इतना वीक हो गया है कि उसकी आखों के नीचे काले घरे आ गए तो अगर आपके खून की कमी की कंडिशन के साथ आखों के नीचे काले घरे तो उसको दूर करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा फिरम मिटैलिकम है आप फिरम मिटैलिकम 30 पावर में 2-2-3 में तीन बार लगातार ले लें कुछ दिन तक आप देखेंगी कि आखों के काले घरे चले गए आपके खून की कम साल महसूस करने लगी फिर एक दवा आती है सातियों या एक स्थिति आती है मैं कहूं कि जब आपका पेट अक्सर खराब रहता है आपके कब्स रहती है और आपके आपको के नीचे काले घेरे आ गए हैं तो उस इस्थिति में जब आपको हैपर एसिडिटी की शिकायत रहती ह हो आपके कब्स बनी रहती हो आपको नीन ना आती हो आप सिंसिटिव हो आपको अवाजों से भी तकलीफ होती हो उस तरह verder की ती 67 को ठीक करने की होमिए पैती में बहुत कारगर दवा नक्सवमिका है आप नक्सवमिका 30 पावर में दो दो गून ले लें आप देखेंगी कि आपके जो है वहाँ हाइपर एसिडिटी भी ठीक हो गई आपकी सेंसिटिवनेस भी कम हो गई आपका अकेले रहने वाली जो कैफियत है वो भी कम हो गई और आपके पेट को साथ में आपका डार सरकिल भी आईस का खत्म हो गया फिर तीसरी इस्ठिति आती है कि बच्चों में चुलवुले और सेथान बच्चों के नीचे आख के काले घेरे हो गए और उनके पेट में कीडे है तो अगर पेट में कीडे होने के कारण वंस्क होने के कारण आपके जो है वो काले गेरे हो रहे हैं तो उसके लिए हुम्योपेथी में दूर करने की बच्चों में काले गेरे दूर करने की आखों के नीचे बहुत कारगर दबाया सिना आप सीना थाटी दो दो बून उन्हें तीन बार देदें आप देखेंगी कि उनका चेचड़ापन दूर हो गया उन बच्चों का जो जब तक जमीन पे लोड़ते रहते हैं जब तक उनकी इच्छा पूरी ना हो जाए इस तरह के बच्चे, जिन में ठोड़ी जिच जादा होती है उस तरह के बच्चे उनके पेट में कीड़े होते ही एक वर्म मनिफेस्टेशन का साइन भी होता है, इरिटेशन, चेचड़ापन तो आप सिना देकर कि आखों के नीचे काले घेरे हैं गाल पिचट गए हैं और बिल्कुल लगा कि अब बैठने की कगार, पे हैं कोई काम नहीं होगा तो अगर यहाँ feeling आप में हो और काले घेरे आखों में हो तो उसे सिती को दूर करने की हुमियों पहती वेती हो बहुत कार कर दबा आप बर्बेरिस वल्गेरिस है आप बर्बेरिस वल्गेरिस जो कि हम लोग नॉर्मली पत्री के लिए इस दवा को जादा जानते हैं लेकिन आप बर्बेरिस वल्गेरिस का मदा टिंचर अगर 20 मून सुबा साम ले लेते हैं तो आपके यहां स्थिति की जब आपके गाल जब आपके जोड़ों में बहुत दर्द है आप एक आर्थराइटीस से पीड़ित है या आप पानी में बहुत ज़्यादा रहते हैं तो इस दोनों कंडिशन में जब आप पानी में बहुत ज़्यादा रहते हैं या पानी में ऐसा काम होता है कि आपको पानी में बहुत रहना पड़ता है और या आपके आर्थ्राइटीज है खासतोर से रुमेटाइड आर्थ्राइटीज है उस इस्थिती में उन तकलीफों के कारण आपके आपकों के नीचे डार सर्किल आ गए हैं तो अगर वो आ गए हैं तो आप घबडाएना इसको दूर करने की हमयोपैथी में का आपका जो पानी के काम से या पानी के भीगने के बाद होने वाले आपकों में नीचे काले घेरे हैं या फिर आर्थ्राइटीज या रुमेटाइड आर्थ्राइटीज के तकलीफों के कारण आपके आपकों के नीचे काले घेरे आ गए हैं वहाई दवा से तुरंट साही हो के नीचे पफी स्वेलिंग उस इस्तिती को दूर करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगरदवा नेट्रम कार्व है आप नेट्रम कार्व पके नीचे पफीनेस भी हो फिर एक एक स्थिति के आपके डार सरकेल होँ आपके इसकी ₹ इफेक्शन्स भी साथ में हो तो अगर आपके इसकिन के एफेक्शन्स यानि की कोई एक्जेमा कोई इस तरह का स्किन का डीजी आपको साथ में और आपके आपको में काले घिरे आ गए हैं तो इसको दूर करने की हमियोपेटी में बहुत अच्छी रभाव वैनिला एरोमेटि इसके चले गए फिर एक इस्थिति आती है कि आपका बहुत ज्यादा ब्लड लॉस हो गया हो अचानक और उसके कारण आपको बहुत कम जोरी हो और आपके आपके नीचे काले घेरे आ गए हो अगर यहां इस्थिति आप अपने में देखते हैं तो इसको भी तूर करने की हुम सिंकोना ओफिसनेलिस सिंकोना ओफिसनेलिस वह दवा है जिससे हुमियोपैती का इजाद डाक्टर हैनिमन साब में करा था यहां वह दवा है जो आपकी ब्लड लॉस के होने वाली कमजेरी को एक हपते के अंदर दूर कर देगी और आपके आखों के नीचे पड़े काले घे अगर यहां इस तरह की दिक्कत हो जिससे आपके मिनुरेजिया हो रहा हो या फिर आपको किसी भी कारण से ब्लड लॉस हो गया हो तो चाइना यानि सिंकोना ओफिसनेलिस आपके ब्लड लॉस को भी बूरा करेगी और आपके आखों के नीचे पड़े काले घेरों को भी खत प्रशिती आप अपने में देखती हों तो उसको भी दूर करने की हुम्योपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है काली फॉस काली फॉस सिक्सेक्स की चार गोली दिन में चार बार लेने से आपकी आखों के काले घेरे खतम हो जाएंगे आपका डिप्रेशन आपका नींद ना आना खतम हो जाएगा आपकी घबराहट खतम हो जाएगी और अपने को आप बहुत फिट पाएंगे तो आप काली फॉस सिक्सेक्स को आँख में नीचे होने वाले काले घेरों में दूर करने में डार सरकील आरांड या बिलू आइस को दूर करने में आपकों के नीचे काले घेरे आ गए तो अगर यहां इस्तिती आप में एक हो रहे किस्तिती की दवा है हुमें पैठी में यह वहाए चिनिनम सल्फ आप चिनिनम सल्फ थर्टी पाव में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकती हैं जब आप यह जान नहीं कि लगातार बिम बीमार पड़े रहने से आपकी आखों के नीचे काले घेरे आ गए हैं तो आप चिनिनम सल्फ का इस्तेमाल करके इस समस्या से निकल के अवश्लाब पा सकती है फिर एक इस्तिती और सिम्टम जो बहुत कॉमन हम लोग लिए पर देखते हैं कि मरीज को उकाई बहुत आती है बीमार मरीज आता है उसको कुछ भी डाइएस्ट नहीं होता उसका डाइजिस्टिप सिस्टम इतना खराब है कि उसको उकाई बहुत आती है और उस उकाई को आने के साथ उसकी आखों के नीचे काले घेरे भी हैं तो अगर वहां इस्तिती आपको होती है तो उसको दूर कर पर दोबने की होमयोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है इपिका इपिका 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप ले ले जब आपको डिश्टर्ब्स आपको उकाई बहुत आती हो आपके रिगरीटेशन होता उपर की तरफ मुझ की तरफ तो आप इपिका 30 लेके अपने आखों के काले घिरे जब यह symptom आप में पाए जाता है तो उस सिती में आप काले घिरे खतम कर सकती हैं फिर एक सिती आती काले घिरों की की मरीज को आखों में काले घिरे हैं और साथ में शरीर में कसाव महसूस होता है उन्हें सीने पे भी कसाव महसू को बान लिया एक बैंड जो है कमर पर बांदे हुए एक बैंड जो हातों को बांदे हुए इस तरह का sensation आता है और यह sensation बहुत लोगों के आता जिनके आखों के नीचे काले घेरे होते हैं तो इस बैंड के sensation को दूर करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा एनाकाडियम है आप एनाकाडियम दो सो दो दो बून दिन में तीन बार यदि ले लेती हैं तो आप देखेंगे कि आपका tight band across chest भी खतम हो गया और आपका आखों के नीचे होने वाले काले घेरे भी खतम हो गया एनाकाडियम दो सो पावर की दवा आपको नीद लाने में बहुत अच्छा काम करती है कि अगर आपके आपके नीचे काले घेरे हैं ये साथियों को दवाएं थी आपके लिए आपकों के नीचे डार सरकिल को खतम करने के लिए कोई भी दवा किसी रेइस्टर्ट प्रेटिशनर से लीजिएगा ये प्रयास है मेरा कि होमियोपेथी को आपके करीब लाओं होमियोपेथी को आपको इंट्रिड्यूस कराओं आप ये जाने कि होमियोपेथी में इस चीज का इलाज है फिर आप कुसल चिकिस्तर के पास C300C 9415786380 पर आपनी query को WhatsApp कर सकते हैं या फिर आप notification पैनल में अपने query को लिख सकते हैं हमें खुशी होगी आपको संतोष चनक और काम्याब जबाब देने के प्रयास की अगर आपको साथी हो हमारा यहाँ प्रयास पसंद आया हो तो इस वीडियो को like जरूर कीजिएगा, हमारा होसला बढ़ेगा अपने channel को आप subscribe जरूर कीजिएगा, share करिएगा और bell notification बटन दबा कर आप हमारे ने से नया वीडियो सबसे पहले पाते रहेगा आप हमारे साथ इती देश साथ रहे आपने अपना कीमती वक्त हमको दिया हमको सुना इसके लिए आपका बहुत बहुत आभाद धन्यवाद क्या हमको झालो सबस्टाइं साथ बहुत आपका बहुत आपका बोराद आपकाश बहुत आपका बहुत वक्त हमको ऑन्यवाद